बच्चों, आज हम sexual reproduction in flowering plant पढ़ेंगे, यानी कि पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन। जैसा कि आप नीचे डायग्राम में देख सकते हैं, ये एक लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ फ्लावर है, ठीक है। यहाँ पे आपको दो पार्ट्स दिखाई देंगे, एक दिखाई देगा स्टेमिन, एक दिखाई देगा पिस्टिल। स्टेमिन में एंथर और फिलामेंट है। स्टेमिन को हम बोलते हैं पुकेसर और पिस्टिल या कार्पेल इसको बोलते हैं स्त्री केसर। स्टेमिन के अंदर एंथर, एंथर यानी कि परागकोश एंड फिलामेंट, फिलामेंट यानी कि तंतु, पिस्टिल यानी कि पिस्टिल स्त्री केसर में आता है, स्टिग्मा, स्टिग्मा यानी कि वर्तिकाग्र, स्टाइल, स्टाइल यानी कि वर्तिका और ओवरी, ओवरी यानी कि अंडाशय। देखिए सबसे पहले the reproductive part of angiosperm are located in flower, that mean flower जो है वो रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं प्लांट के। पौधों में पुष्पी ले, पौधों में पुष्प लैंगिक भाग होता है, ठीक है, जैसा कि यहाँ हिंदी की परिभाषा में लिखा है। Flower is of two type, पुष्प दो प्रकार का होता है, ठीक है। आप इस फ्लावर के पार्ट में भी देख सकते हैं, इस, इस डायग्राम में भी देख सकते हैं। यहाँ पे पंखुड़ियाँ भी दिखाई हुई हैं, पेटल्स, सेपल्स और फिर ये carpel. Carpel means female part of flower, stamen, stamen means male part of flower, ठीक है। नाउ जैसा कि हम ऊपर पढ़ चुके हैं, फ्लावर दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक है यूनिसेक्सुअल और एक है बाइसेक्सुअल। यूनिसेक्सुअल मीन्स एक लिंगी, ऐसा पुष्प जिसमें स्त्री केसर या पुकेसर में से कोई एक जननांग उपस्थित हो। उदाहरण पपीता, तरबूज, लौकी, तोरई, केला, ठीक है। और इसका इंग्लिश में इसकी डेफिनेशन हम लिख सकते हैं, the flower may be unisexual when it contain either stamen और कार्पेल, यानी कि इसमें या तो स्टेमिन उपलब्ध हो या कार्पेल हो, ठीक है। इस प्रकार के फ्लावर को हम कहते हैं यूनिसेक्सुअल। एग्जाम्पल पपाया यहाँ पे लिखा हुआ है, पपीता, पपीता, तरबूज, लौकी, तोरई, केला। अब आ जाइए बाइसेक्सुअल, यानी कि द्विलैंगिक। पुष्प में स्त्री केसर व पुकेसर दोनों उपस्थित होते हैं। उदाहरण गुड़हल व सरसों। The flower may be bisexual when it contain both stamen and carpel. Example hibiscus and mustard. Now what is pollination? Transfer of pollen grain from anther to stigma is known as pollination. पराग कणों का पराग कोश से वर्तिकाग्र तक वर्तिकाग्र तक पहुंचना परागण कहलाता है। इसके जो कारक हैं, इसके जो फैक्टर हैं वो है वायु, जल, कीट व जंतुओं द्वारा होता है, मधुमक्खियों द्वारा होता है खासतौर से। ओके, लेट्स मूव फॉरवर्ड. जैसे आप देख सकते हैं पोलिनेशन दो प्रकार का होता है, यानी कि परागण दो प्रकार का होता है। एक होता है सेल्फ पोलिनेशन। सेल्फ पोलिनेशन में क्या होता है, एंथर पे जो पोलन ग्रेन होते हैं उनका ट्रांसफर उसी फूल के स्टिग्मा तक हो जाए तो इसको बोलते हैं self pollination. Transfer of pollen grain from anther to the stigma in the in the same flower is known as self pollination. इसको हिंदी में स्वपरागण बोलते हैं। पराग कणों का स्थानांतर अपने ही पुष्प के वर्तिकाग्र तक होना स्वपरागण कहलाता है। अगला है cross pollination. Transfer of pollen grain of one flower to the stigma of another flower is known as cross pollination. यानी कि एक पुष्प का पोलन ग्रेन दूसरे पुष्प के स्टिग्मा तक चला जाए, यानी कि एक पुष्प का पोलन ग्रेन यानी कि परागकण दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र तक चला जाए, इसको बोलते हैं परपरागण। ठीक है, अब आते हैं फर्टिलाइजेशन यानी कि निषेचन। Fusion of male and female gamete is known as fertilization. नर व मादा युग्मक के संलयन की प्रक्रिया निषेचन कहलाती है। ठीक है, अब फर्टिलाइजेशन कब होता है? फर्टिलाइजेशन होने के बाद क्या होता है? After fertilization the zygote divide several time to form a embryo within the ovule. The ovule develop into a seed. The ovary grow rapidly and ripen to form a fruit. यानी कि निषेचन के पश्चात युग्मनज का विभाजन होता है और वह भ्रूण की अवस्था में बदल जाता है और उसके बाद बीज बन जाता है, अंडा से बड़ा होकर फल का रूप ले लेता है। देखिए, जैसा कि आप यहाँ पे फिगर 8.8 में देख सकते हैं, पोलिनेशन सॉरी फर्टिलाइजेशन, जैसा कि आप देख सकते हैं पोलन ग्रेन यानी कि परागकण वर्तिकाग्र पर पहुंच गया है, फिर वहां से एक पोलन ट्यूब, एक पोलन ट्यूब बनती है, ठीक है, और पोलन ट्यूब के द्वारा जो पोलन ग्रेन होता है यानी कि परागकण होता है वो अंडाशय में मौजूद आ, मादा युग्मक तक पहुंचता है और वहां पे जो है निषेचन होता है। ठीक है, तो बच्चों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you.